गाइस, अगर आप instagram में अवतार को क्रिएट किए हैं और अब आप उसे डिलीट करना चाहते हैं तो इस वीडियो में एंड तक बने रहें। आप अवतार को कैसे डिलीट करें आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए हम वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम अपना instagram ओपन कर लेते हैं और फिर अपने प्रोफाइल पर आ जाते हैं और इस थ्री लाइन पर क्लिक करेंगे और सेटिंग्स पर आ जाएंगे। अब यहाँ पर अवतार सर्च कर लेंगे और इसे ओपन कर लेंगे। जब हम इसे ओपन करेंगे तो हमें इस तरह का इंटरफेस होगा, तो हम इस पर क्लिक कर लेते हैं और फिर यहाँ पर आपने जो अवतार को क्रिएट किया है पहले वो आ जाएगा। यहाँ पर हमें डिलीट का आइकन मिल जाता है, तो हम इस पर क्लिक कर लेंगे। यहाँ पर लिखा है this avatar will be permanently deleted from all synced accounts. जब हम इस अवतार को डिलीट कर देंगे तो यहाँ से ये परमानेंटली डिलीट हो जाएगा। आप जहाँ जहाँ पर अवतार को सिंक किए होंगे तो वो भी डिलीट हो जाएगा। जैसे कि फेसबुक में, instagram स्टोरी में, प्रोफाइल में, आप जहाँ पर भी अवतार को सिंक किए होंगे सब जगह से ये अवतार डिलीट हो जाएगा अगर आप यहाँ से डिलीट करते हैं तो। तो हमें सब जगह से डिलीट करना है, तो हम डिलीट पर क्लिक कर लेते हैं। अब हमारा अवतार डिलीट हो गया है और अब एग्जिट एडिटर पर क्लिक कर लेते हैं। ये देखिए अवतार यहाँ से डिलीट हो गया है। इसी तरह के हेल्पफुल वीडियोस मैं हमेशा लाती रहती हूँ, तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें।